दोस्तो वेलकम टो यूटूब चैनल दोस्तो आज हम बात करेंगे एक पीमियम केडी कार्ड की जिसका नाम है यू जैनित कार्ड कार्ड यह क्रेडिकार्ड के बेनिफिट्स बताऊंगा साथ ही इसके बताऊंगा कि यह जैनित कार्ड अभी दो वेरेंट में लोग चोचो का इएक मेटल के डीकार्ड यू का और तो कौन सा करता चाहिए तो पहले बात करते है यूजेनित का हूँ बैनिफिट के बारे में दोस्तो ये यू जैनित का घडिकार्ड के बात करें तो अगर आप वेरें उसको अनदर अगर आप इसको यूज करते हैं किसी भी प्री आपको 10,000 रुपेत का bonus reward point मिल जाता है जिनकी वेल्यू होती है जो पत्चीस रुपे की क्लेंड होती है तो यह सब benefit आपको मिल जाता पर आपको 60 days के अंदर करना होता है अब मैं एयू जेनिस ग्रेडिकार्ट के मेन benefit की बात करो तो इसमें आपको एरपोर्ट लॉंज जाता है अगर डॉमेस्टिक लॉंज की बात करते हैं तो आपको एक कौटर में दो गंपलिमेंटी लॉंज जाते हैं प्राइटी पास के साथ जिसमें प्राइटी पास के आपको एक benefit और मिलता है कि आपको रेलवेय के जो आज के लॉंज हो है आएएटी जी के वो दो कमलिमेंटी लॉंज जाते हैं साल के लगबग आपको एट कौर्टर लॉंज जाते हैं रेलवेय के भी और तीसा benefit एक बात करो तो इसमें आपको वन परसेंट तक का फ्यूल करते हैं तो यह आपको इनकी नमबर करके दे सकते हैं और एक बड़ा benefit होता है करते हैं तो आपको इसको जो मार्क फिस लगता है वो इसे वन पर नाइन परसेंट के मुकाबले दोस्तों के रिवार सिस्टम की बात करें तो अगर आप रिटेल में स्पेंड करते हैं 100 रूप हैं तो आपको इसमें जो 10 reward point मिल जाते है पर 100 डिस पे और अगर आप किसी भी केटेग्री में कहीं भी इस्पेंड करते हैं तो 5 reward point per 100 रूपी मिल जाते हैं जो कि मिनिम आपको मिलता है और अगर वो फ्यूल पर आपको ट्राइश करते हैं वहांपर बाकि आपको रेंटल प सबाइब करुम होती है तो सुछ आप यूज कर सकते हम होटल बोकिंंग और तो दोस्तों दोस्तों रिवायर्ड सिस्टम सेगल जानुज तो अगर यूज दा करने रौने करima भी कंद परशेंट to डाय रुपे मिल जाता है और दूसी अधर केटेगरी में आपको 1.25 परसेंट का बेनिफिट मिल जाता है बना हंडे रुपे पचीस बेसे बेनिफिट मिलता है इसमें और फ्यूल रुपे प्वाट पॉइंट से आपको नहीं मिलते हैं देखने को दोस्तों यह जने गार्ड क सब्सक्राइब करते हैं तो आपको 1000 रुपे मिल जाता है एक क्वाटर कलेंडर में और वहीं अगर आप यहली मैलिस्टों की बेनिफिट बात करें तो इसमें आप 8 लाग का स्पेंड कर देते हैं एक साल के अंदर तो आपको यह मेंबर से मिल जाते हैं इसके मेंबर से कहीं बेनिफिट्स मिलते हैं आपको कहीं डिसकाउंट मिल जाते हैं 20-30 परसेंट तके आपके डिफेंट केटेग्रीज में और एक सबसे अच्छा बेनिफिट यह मिल देखने को मिलता है कि अगर आपका बड़्डे और बड़्डे की दनने अगर आप इसको स्पेंड करते हैं क इसे टिकट बुक हुई है तो और काड़ लाइबिलिटीज कवर करते हैं आपका जूर लाइबिलिटीज कवर होता है आपको कोई भी काड़ करते हैं तो आपको पचास हजार तक प्रोटेक्शन मिलता है और सम इंटरेंश टैवल इंसूर्स भी बेनिफिट देखने को मिलत करते हैं और इसमें फर्स्ट एर की फिस अगर वेवेर हो जाती है अगर आपको तब बैनिफिट है अगर आपको के डिकारड लाइफ टैम्पीर मिले और यह लाइफ टैम्पीर कैसल लेना है इसके लिए अगर या तो गवर्मेंट एनपलोई हो या फिर पीएस या फिर के सित्ते हैं उनमें सब किसी भी केटेगर माते हो तो आपको यह कार्ड पुरा लैप फिर मिल जाए तो लैप टैम फिरी मिलें तो कार्ड आपको ओवर्शिय लेना चाहिए दोस्तों अगर हम बात करें तो यह जनीर के साथ यह जनीर प्लस केडिकार भी लॉंच कर दिया गया है इस केडिकार के सिर्फ एकप बड़ाएड मलता है ऐरपोर्ट लौनेट यह पसले डिसे प्लस केडिकारन है कि आप इसमें आपको 100 spend करते हैं आप टैवल और डाइनिंग और इंटरेंस spend पे तो आपको सब 2 reward point मिलते हैं जिनकी value 2% की equivalent होती है जनेट प्लस कार्ड में और वहीं वहां पर आपको maximum benefit 5% तक देखने को मिलता है और जबकि यहां पर आपको 2% तक है maximum benefit देखने को मिलता है पाकिसमें कोई खास फरक नहीं है बस metal कार्ड आपको बना दिया गया है और additional benefit कुछ भी खास नहीं मिलता है सब चीज है सेम है इसमें फिस आपके वह 4999 कर दीगे प्लस एप्लिकेबल टेक्स लगा दी गई है लेकिन यह कार्ड आपको lifetime free बिलकुल नहीं मिलता है वह कार्ड आपको जनेट जो है lifetime free मिल जाता है पॉब्लिक सेक्टर और गवर्मेंट एमप्लोई हो आज कल तो हर किसी दिया जा रहा है और कार्ड में जाए और जनेट फ्लस कार्ड प्लस कार्ड में जाए क्योंकि मेटल का chloride कई ॐस व